तुम्हारा जो सबसे बुरा कस्टमर है वो तुम्हें सबसे ज्यादा सिखा के जाता है। दिल से धंधे को प्यार करता है ना, उसके पास कितना भी नॉलेज नहीं रहा तो चलेगा, बट उसके मन में इतना हंगर रहता है ना कि मैं मेरे कस्टमर को कैसे अच्छे से सर्व करूं। ये समझ लो कि ये मेरा धर्म है। राम राज्य अगर कोई लाने वाला है तो धंधे वाला है। तो मेरे लिए हर धंधे वाले को एक सैल्यूट है।
जो रेस्टोरेंट 90% बंद हो जाते हैं, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सब लोग जो भी चालू करता है वो माइंड से रेडी नहीं होता है। दिवाली, होली, रक्षाबंधन सब कुछ आप यही मनाओगे।
रेस्टोरेंट चालू करने का है तो तुम्हें ये सब कुछ करना ही पड़ेगा।
हाँ।
फूड ब्लॉगर्स के लिए आपने क्या तिकड़म लगाया हुआ है? फूड ब्लॉगर को आने के बाद कितना पैसा देना चाहिए? हर रोज बढ़ते रहो, अगर आप बढ़ नहीं रहे हो तो मर रहे हो। तो ऐसा कौन सा पहला धंधे वाला वर्ड आपने समझा और आपको लगा कि साला जिंदगी यही है मेरी? पहले मार्केटिंग होती थी प्रोडक्ट की, अब मार्केटिंग होती है स्टोरी।
रोज कस्टमर चाहिए तो रोज मार्केट।
रोज मार्केटिंग करनी पड़ेगी। <laughs> आज हमारे सामने बैठे हुए आनंद भाई सूरत से आए हुए हैं। हर किसी ने आनंद भाई को देखा रहेगा। शार्क टैंक सीजन थ्री की जब बात होती है तो आनंद भाई का जिक्र जरूर होता है कि Zorko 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 है क्या चीज और कहाँ से एकदम खतरनाक वाला ये एंटरप्रेन्योर बाहर निकला है Zorko नाम का। आनंद Zorko उनका Instagram का हैंडल है। आज कुछ इंपॉर्टेंट सवाल मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, उससे कि वो भी खुद को रिफ्लेक्ट करे, उनकी जो भी जर्नी रही है अब तक की, उससे हम लोग क्या सीखे वो हम लोग जानते हैं। आनंद भाई, मेरा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल आपसे ये है कि जब आप पिच कर रहे थे, वहां की जो एनर्जी थी वो देख के सारे जितने भी इन्वेस्टर्स थे वहां पे, जो शार्क जिनको बोलते हैं अपन, वो भी खुश हो रहे थे। और जैसे ही आपने आपकी जो प्रोग्रेस दिखाई तो थोड़ा सा हिल गए, थोड़ा सा डर गए कि यार एक बंदा आता है, एक सूरत से एक दो भाई आते हैं, पंद्रह दिनों में 150, 170 जो भी आपकी फ्रेंचाइजेस है वो आते हैं, तो थोड़ा सा शेकी लगा मेरे को कि वो हजम नहीं कर पाए।
हाँ।
वो ऐसा क्या था?
कोई भी आदमी अनरीज़नेबल कोई भी ग्रोथ करता है, तो सामने वाले को यही लगता है यार कैसे कर लिया?
हाँ, तो मुझे ये बताइए आनंद भाई, मतलब आपने बहुत सही वर्ड बोला अनरीजनेबल।
हाँ।
तो स्टार्टअप का मतलब ही ये होता है कि मैं जो भी करने जा रहा हूँ वो डिसरप्टिंग है, अनरीजनेबल है, जो दुनिया में नहीं सोचा वो मैं करने के लिए जा रहा हूँ।
हाँ।
वहां पे जितने भी पांच शार्क बैठे हुए थे, मैं जितना उनको समझता हूँ, उन्होंने भी अनरीजनेबल ग्रोथ लाया हुआ है अपने धंधे में।
अनरीज़नेबल।
लेंस कार्ट को पकड़ लो, 2000 शॉप्स उन्होंने खोल लिए, 3000 शॉप खोल लिए, जो भी नंबर है, तो उन्होंने अनरीजनेबल बन के ही वो आगे बढ़े। अब मुझे ऐसे लगा एक मिनट के लिए कि उनकी जो ग्रोथ थी उनसे ज्यादा आपकी ग्रोथ है, तो क्या उनको पचा नहीं, हजम नहीं हुआ उनको?
सही बात है। ग्रोथ तो उनकी स्पीड से ही अपन चल रहे हैं, जैसा उन्होंने किया।
करेक्ट, हाँ,
मतलब वहाँ पे जितने भी 5 लोग बैठे हुए थे, पाँचों की अगर आप ग्रोथ देखो, तो अनरीज़नेबल और बहुत फास्ट रही है।
करेक्ट, करेक्ट, परफेक्ट है,
तो हमने भी वैसे ही स्पीड से करी है टेक्निकली। अब उनको क्यों ऐसा लगा ये समझ नहीं आया।
करेक्ट, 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 हाँ बराबर है। मैं विवेकानंद जी को बहुत मानता हूँ और उन्होंने एक बात बहुत अच्छे से बोली थी कि जितने लोग हैं उतना धर्म है।
सही बात है।
और मेरे लिए तो ऐसा है भैया कि जितने धंधे उतने धर्म है, क्योंकि एक धंधा और दूसरा धंधा कोई सिमिलर नहीं हो सकता, सरी का उसका प्रोग्रेस नहीं हो सकता। तो मैं आपको सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि आपने बहुत अच्छा सा एक मार्केट पकड़ा, जिसका कि कोई अंत नहीं है।
Thank you.
खाने-पीने की चीज़ें तो आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद, 100 साल बाद भी चलने वाली है और कुछ ना कुछ इसमें नया आते रहेगा। तो आपने बहुत अच्छा धंधा पकड़ा हुआ है और उसमें अनरीजनेबल ग्रोथ आपने लाई। 17 महीने में 150 आउटलेट आपने खोले, परफेक्ट। तो आप मुझे ये बताइए कि जब पहली बार जब स्टार्ट किया तो क्या माइंडसेट से स्टार्ट किया, कैसे प्लानिंग किया कि मैं 2 से 3 साल में 1000 आउटलेट आपने खोली? तो आप जैसे कोई भी बंदा जब धंधा स्टार्ट करने के लिए जाता है ना, तो एक अपना माइंडसेट बनाता है, आप उसके माइंडसेट के बारे में बताइए।
जब हमने स्टार्ट किया था, तब हम लोग को फ्रेंचाइज़ी क्या होता है, कैसे क्या करते हैं, कुछ भी आइडिया नहीं था।
हाँ। Correct. करेक्ट, करेक्ट.
मतलब हम लोग ने तो खाने-पीने का धंधा करना था, फूडी थे।
करेक्ट.
आपने देखा होगा कोविड के टाइम पे हम सब घर पे कुछ ना कुछ बनाते थे, वीडियो पोस्ट करते थे।
राइट.
बस वही फेज़ था। तो अपन ने देखा कि भाई अपन लोग कुछ भी पिज़्ज़ा बनाते हैं, तो घर पे 5-6 लोग 400-500 रुपए का सामान लाते, उसमें सब खा लेते हैं।
करेक्ट. समझ गया।
और यही जब अपन लोग बाहर रेस्टोरेंट में जाते हैं 5-6 लोग, तो 2000 का बिल बनता है।
करेक्ट। करेक्ट। ये मेरे ख्याल से ये तो जो भी बंदा 9 से 5 का जॉब कर रहा है ना, उसके दिमाग में सबसे पहले अगर कुछ आता है तो यही आता है कि यार मैं खाने-पीने का धंधा चालू करूँ, क्योंकि वो हम लोग उसके साथ रिलेट करते हैं कि जब भी मैं किचन में जाता हूँ, खुद बनाता हूँ, अरे यार 100 रुपए का बना मैं 1000 रुपए का बाहर देता हूँ।
एग्ज़ैक्टली। हाँ।
इस तरीके से आपने स्टार्ट किया।
तो यहाँ ट्रिगर आया एक कि भाई ये धंधा किया जा सकता है क्योंकि यहाँ पे मार्जिन है।
करेक्ट। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट.
वो ट्रिगर था, फिर उसके बाद हम ढूँढते गए कि कैसे करें, क्या करें? तो सूरत में वेसू करके एक एरिया है, वहाँ पे एक शॉप बंद हो रही थी, रेस्टोरेंट थी।
हम्म, हम्म। Got it. तो आपने उनको कैसे समझा कि ये शॉप बंद हो रही है? जान पहचान के लोग थे?
नहीं, नहीं, हमारा ये था कि फर्नीचर हमेशा डेप्रिशिएट हो जाता है और बहुत फास्ट डेप्रिशिएट होता है।
हाँ। करेक्ट।
अभी ये चेयर है, ये आप नहीं लेने जाओगे, हो सकता है 5000 की मिले।
करेक्ट।
इसको आप 1 साल बाद बेचने जाओ तो आपको पता है ओएलएक्स पे देखो क्या वैल्यू मिले।
500 रुपए के भी नहीं मिलेगी, बराबर है।
हाँ, तो हमको ये चीज़ तो एकदम क्लियर थी कि भाई अपने को लेना ऐसा ही है जो रेडी सेटअप हो।
करेक्ट। करेक्ट। तो आपने कैसे ढूंढा उनको? मतलब अगर कोई बंदा अगर खुद का रेस्टोरेंट निकालने के लिए जाए तो मार्केट में कैसा ढूंढे कि यार ये रेस्टोरेंट बंद होने वाला है करके?
हाँ। हाँ। हाँ, हम लोग क्या करते थे, जाते थे रेस्टोरेंट को, वहाँ वॉच करते थे कि भाई ये खाली-खाली सा लग रहा है।
हाँ। हाँ, हाँ।
उसको डायरेक्ट जाके पूछते थे कि भाई आपको बेचना है? तो तो उसको थोड़ा हाँ, तो उसको ऑफेंसिव लग गया।
<laughs> कितनी बार गाली पड़ी आपको?
एक ने तो मेरे को बोला कि भाई ये ऐसा क्यों पूछ रहे हो, मेरा धंधा है, ऐसा है।
अ करेक्ट, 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 करेक्ट.
तो हमने बोला यार ये तो अप्रोच सही नहीं है। तो फिर हमने क्या किया, दूसरा मेथड चालू करा।
हाँ, हाँ।
हम जाते थे उनको ये पूछते थे कि आपके ध्यान में कोई ऐसा रेस्टोरेंट है जो बंद होने वाला है, हम लोग उसको लेना चाहते हैं।
हाँ। हाँ। क्या बात है!
तो वो ये बोलता था मेरा ही बंद हो रहा है, मेरा ले लो।
क्या बात है, क्या बात है! ब बहुत बढ़िया।
तो इ इस तरह से
मतलब ये जो आप आप जब बात करते हो, जब समझाते हो ना, मुझे वो चीज़ बहुत समझी आपसे, हर किसी ने सीखनी चाहिए कि आप ना चीज़ों को उल्टा करके देखते हो एक बार कि मैं ऐसा क्या चेंज करूँ ताकि मुझे रिजल्ट सही मिले।
हाँ।
वो बहुत अच्छा लगा मुझे आपका। यस, तो फिर आपको एक ऐसा बंदा मिला।
हाँ, तो उसने बोला, इस तरह से 2-3 लोग मिले, बट उसमें जो लोकेशन हमें सबसे बेस्ट लगी, प्राइसिंग एकदम कम था, उसने 20 लाख रुपए इंटीरियर में खर्चा करा था।
हाँ। हाँ। समझ गया।
वो साढ़े 4 लाख रुपए तक नेगोशिएट होने के लिए रेडी था।
समझ गया था। समझ गया, मतलब उसको लिक्विडेट करना ही था।
तो करना ही था क्योंकि सैलरी पे करना, रेंट पे करना, वो उसको हो नहीं रहा था।
हुँ, हुँ। करेक्ट। और ये तो एकदम साधारण सा बात है कि भारत में जितने भी रेस्टोरेंट चालू होते हैं, हम लोग बहुत एनर्जी के साथ स्टार्ट तो करते हैं, बट वो एनर्जी जैसे सेल चालू हो जाता है वैसे कम-कम होते जाती है और फिर एक साल में करीब करीब सत्तर अस्सी टक्का रेस्टोरेंट बंद भी हो जाते हैं।
बिल्कुल। मैं आपको नंबर देता हूँ, नब्बे परसेंट बंद होते हैं एक साल के अंदर, और दस परसेंट जो रहते हैं वो आने वाले पाँच साल में उसमें से पाँच बंद हो जाते हैं, और सिर्फ पाँच ही है जो पाँच साल तक सस्टेन कर पाते हैं, और जो पाँच साल तक जिन पाँच ने सस्टेन किया उनकी तीन जनरेशन उसी रेस्टोरेंट से खाती है।
करेक्ट हम्म। करेक्ट करेक्ट परफेक्ट है, एकदम परफेक्ट है। हमेशा देखिए क्या होता है ना, इसको एक प्रकार से एक, एक फेनोमेनन होता है कि अगर आपको कोई अगर पुरानी अगर बिल्डिंग दिखती है या फिर पुराने अगर सॉन्ग्स अगर आप सुनते हो तो आपके हमेशा दिमाग में ये आता है कि पुराने सॉन्ग कितने अच्छे थे कि आज भी हमारे यहाँ पे चल रहे हैं।
हाँ।
बट लोग ये भूल जाते हैं कि उसमें से अगर सौ अगर सॉन्ग बने रहेंगे उसमें से एक ही सॉन्ग मेरे को याद है, निन्यानवे तो निकल गए।
एग्जैक्टली। हाँ।
तो यही पार्ट रेस्टोरेंट के लिए भी होता है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देखते हैं जैसे गजानन वड़ा पाव करके ठाणे में रेस्टोरेंट है, छोटा सा है, वहां पे खड़ा रहने के लिए जगह नहीं रहती भाई, खड़ा रहने के लिए जगह नहीं रहती।
हाँ। हाँ। अच्छा।
That fellow sells one vada pav per second, per second, फट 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 फट, राइट।
ओ। हम्म हम्म।
उसको देख के मेरे को लगता है कि मैं भी वड़ा पाव चालू करूं, और फिर ये कहानी हो जाती है कि बीस लाख रुपए की चीज साढ़े चार लाख रुपए में बेचनी पड़ती है।
एग्जैक्टली।
ठीक है, आपने वो अपॉर्चुनिटी ढूंढी, मेरे ख्याल से ऐसी अपॉर्चुनिटी मार्केट में बहुत आती रहती है, बहुत आती रहती है, उस पर आप, आप कर सकते।
बहुत बहुत हमेशा अवेलेबल।
आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट बोला कि लोकेशन, और मेरे ख्याल से किसी भी धंधे को, रेस्टोरेंट वाले धंधे को सक्सेसफुल करने के लिए जितना एंटरप्रेन्योर इंपॉर्टेंट है उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसका लोकेशन क्या है। वो लोकेशन आपने किस तरीके से सोचा, या फिर मतलब उस टाइम पे तो आपका एक ही था तो मेरे ख्याल से इतना ज्यादा ये नहीं रहेगा। आज आपके क्या नियम है लोकेशन चूज करने के लिए?
लोकेशन ये है कि प्राइमरी रोड पे हो।
हम्म
प्राइमरी रोड मतलब जो रोड टच होता हो उसको प्राइमरी बोलते हैं, और दूसरा होता है सेकेंडरी रोड, मतलब गली में जाके अंदर वाला।
समझ गया। करेक्ट करेक्ट हाँ हाँ।
तो उससे क्या बेनिफिट होता है प्राइमरी होने से कि आपकी फ्री की मार्केटिंग, वहां से जितने लोग जा रहे हो एटलीस्ट नाम तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे आपका।
हम्म परफेक्ट है। करेक्ट।
दूसरा आसपास का माहौल, मतलब आपका टारगेट कस्टमर रेंज क्या है, जैसे हम लोग हैं यूथ को टारगेट कर रहे हैं, कॉलेज स्टूडेंट, ट्यूशन वाले, क्लासेस वाले, इनको हम टारगेट करते हैं, तो हमारा जो लोकेशन है उसके आसपास हो, बस स्टॉप हो गया जहाँ पे स्टूडेंट खड़े रहने वाले, लाइन लगाने वाले, तो ऐसे लोकेशन हम लोग चूज करते हैं।
हम्म करेक्ट। हम्म हम्म परफेक्ट। हम्म।
ये हमारा पहला क्राइटेरिया आजकल रहता है।
Right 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 right. मैं जब भी मेरे लोगों से जब बात करता हूँ, रेस्टोरेंट वाले बहुत सारे लोगों से बात होती रहती है, मेरा एक सिंपल गणित मैं उनको बताता हूँ, रेंट देते समय ना कभी कंजूसी मत करना।
हाँ।
जहाँ पे तुम्हारी फटे रेंट देने के लिए वही रेंट वाला लेना, क्योंकि एक बार अगर तुमने कमिटमेंट कर दी कि मेरे को इसी जगह पे डालने का है और वहां पे रेंट ज्यादा रहेगा, वो ज्यादा रेंट ही तुम्हें ज्यादा धंधा ला के देगा, क्योंकि तुम्हारे रेंट का पचास टका ये पकड़ के चलो कि वो तुम्हारा मार्केटिंग का खर्चा है और पचास टका ही खाली तुम्हारा जगह का खर्चा है।
बिल्कुल।
अब तुम जितना मार्केटिंग में इन्वेस्ट करोगे उतना ही ज्यादा तुमको रिटर्न आते रहेगा। तो हमेशा रेंट में कभी कंजूसी नहीं करनी चाहिए, जितना ज्यादा उतना बेहतर।
बिल्कुल। और दूसरा अभी आजकल मार्केट में एक चल रहा है जो रेस्टोरेंट लाइन में सबसे ज्यादा है, रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल। मतलब क्या करते हैं रेस्टोरेंट वाले, जो भी शॉप का ओनर है उसी को पार्टनर बना लो, ताकि आपका फिक्स बर्डन ना हो कि भाई महीने का जो भी हमारा रेवेन्यू होगा उसका सर्टन बारह परसेंट से लेके पंद्रह परसेंट तक का चलता है, और आपके नेगोशिएशन स्किल्स बहुत अच्छे हैं तो आप दस तक भी खींच सकते हैं।
करेक्ट करेक्ट यस, certain amount, करेक्ट, परफेक्ट है, परफेक्ट है,
तो उतना आपका रेवेन्यू का शेयर एज ए रेंट चला जाएगा।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। तो आप मतलब पार्टनरशिप हो गई, रॉयल्टी टाइप हो गया कि मेरा दुकान है, मेरा अगर धंधा बढ़ा तो तेरे को भी टेंशन नहीं, क्योंकि जनरली होता क्या है रेस्टोरेंट में, मेरा अगर धंधा चलने लग गया तो ओनर आके बोलेगा कि चलो निकलो भैया, जगह खाली करो।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
ये ना होने के लिए ये बेस्ट मतलब उपाय है कि मैं अगर बढ़ रहा हूँ तो तेरा रेंट भी बढ़ेगा।
ये बेस्ट हम्म।
ये महीने में अगर मेरा दस लाख का धंधा हुआ तो एक लाख तेरा, नौ लाख मेरा, बढ़िया है, बहुत बढ़िया।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। तो ये रेवेन्यू मॉडल अभी हम लोग ट्राई करते हैं, इम्प्लीमेंट कर रहे हैं।
इम्प्लीमेंट कर रहे हो, परफेक्ट।
और दूसरा ये चीज़ बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं, आप यूएस मार्केट में देखेंगे तो काफ़ी सालों से इसको इम्प्लीमेंट कर रही है।
हम्म। करेक्ट।
इंडियन मार्केट्स में अभी ये इम्प्लीमेंट होना शुरू हुआ है।
इम्प्लीमेंट होना चालू हुआ है, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
और ओनर लोगों को भी प्राइड होते हैं कि ये रेस्टोरेंट में मेरी भागीदारी है।
हम्म।
वो आते हैं, उनके गेस्ट आते हैं, उसको लेके आते हैं और व्हाट्सएप बोलते हैं कि यार अपना है।
परफेक्ट है। हाँ। हाँ, अपना है, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। वो अपना होने की बहुत बड़ी चीज़ है।
हाँ, हाँ।
तो आपने एक रेस्टोरेंट ये निकाला कि यहाँ पे अपन चालू करेंगे, उसके बाद में किस तरीके से फिर आ, कारवां आगे बढ़ा, 170 तक कैसे पहुंचे?
हाँ, उसमें कारवां इस तरह से आगे बढ़ा। अब तो अपन ने ये देख लिया कि यहाँ पे करना है।
हम्म।
अब हमने ये देखा यार अपने को वेज में कुछ करना है और क्या प्रोडक्ट करे वो समझ में नहीं आ रहा था।
हम्म।
तो हमने कहा यार सभी कस्टमर के लिए, कोई भी कस्टमर अपने यहाँ पे खाली नहीं आना चाहिए, सबके लिए कुछ ना कुछ चाहिए अपने को।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। आनंद भाई मेरे को एक बात बताना, आपने ये जो चीज़ बोली, मैंने आपका मेनू भी देखा और मेनू मुझे ऐसा लगा कि ये हर किसी के लिए बना हुआ है, हर किसी के लिए बना हुआ है।
एग्जैक्टली।
और मार्केटिंग जिस तरीके से मैं समझता हूँ वो तो ये बोलती है कि जो चीज़ हर किसी के लिए बनी हुई है वो किसी के लिए नहीं बनी हुई।
हाँ।
उसको फिर आपने कैसे टैकल किया? क्योंकि आपके पास जितने नंबर ऑफ एसकेयू ज़्यादा रहेंगे उतना हर एसकेयू का सेल कम है, इसका मतलब प्रॉफिटेबिलिटी कम आएगी।
हाँ। हाँ।
तो हम लोग तो ये डिफाइन करते हैं कि पाँच ही रखो, दस ही रखो, ये हम लोग पिच करते हैं, आपने सौ कर दिए।
हाँ। हाँ। हाँ, ये हाँ, ये बेसिकली कब होता है जब आप जैसे कोई कपड़े का काम कर रहे हो तो उसमें आपके इन्वेंट्री का प्रॉब्लम आता है कि भाई मैं दस तरह के अलग-अलग कपड़े रखूंगा तो उसकी इन्वेंट्री रखनी पड़ेगी, तो उसमें मेरा खर्चा जाएगा, है ना, उसमें ये ही प्रोडक्ट सेल होगा, मुझे मार्केटिंग सबकी करनी पड़ेगी।
हम्म। करेक्ट। हम्म। करेक्ट। करेक्ट। करेक्ट।
जबकि हमारे केस में क्या है, एक दूसरे को चीज़ें कॉम्प्लीमेंट कर रही है।
समझ गया, समझ गया।
मतलब अगर आप बर्गर बेच रहे हो, साथ में मेरे पास मोहितो है और साथ में फ्रेंच फ्राइज है, तो बर्गर के साथ फ्रेंच फ्राइज उसको कॉम्प्लीमेंट करती है, ना कि उसको डिफ्रेंशिएट करती है।
हम्म। हम्म। समझ गया। डिफरेंट, गॉट इट.
अगर पिज्जा है तो उसके साथ गार्लिक ब्रेड उसको कॉम्प्लीमेंट करती है, और सब कुछ खाने के बाद मैं ब्राउनी खा रहा हूँ तो मुझे वो डेजर्ट चाहिए।
समझ गया। Correct correct correct.
और दूसरी हमने सारी हमारी एसओपीज, जिसको स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बोलते हैं, उसको इस तरह से बनाया है कि कम से कम हमारी जो इन्वेंट्री है उससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बने।
हम्म। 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 बने। तो आप इसमें एक मैं आपको डबल क्लिक करता हूँ और अंदर का बात बताइए मुझे, किचन वाली बात बताइए, जो भी बंदा आपसे फ्रेंचाइज लेना चाहता है उसके लिए बता दीजिए।
हाँ। हाँ।
मेरा अगर शेफलेस किचन है समझ गया, मेरे पास इक्विपमेंट्स कौन से कौन से रहते हैं आपके पास, नंबर ऑफ इक्विपमेंट बता दीजिए।
हाँ।
जैसे अगर मैं समझूं कि अगर मेरे को पिज़्ज़ा बनाना है तो मेरे पास ओवन होना चाहिए, अगर मेरे को
हाँ। पिज़्ज़ा ओवन रहेगा। हाँ। सैंडविच है तो सैंडविच ग्रिलर चाहिए।
सैंडविच ग्रिलर होना चाहिए, तो फिर दो ही लोग फिर दस काउंटर पे, हाँ कितना आप बता दीजिए, काउंट करते चलो।
हाँ, हाँ, सबसे पहले अपना पिज़्ज़ा ओवन चाहिए, ग्रिलर चाहिए, फ्रायर चाहिए, है ना, माइक्रोवेव चाहिए, डीप फ्रीज चाहिए और मिक्सर ग्राइंडर चाहिए।
ओवन, हम्म हम्म। फ्रायर चाहिए। माइक्रोवेव चाहिए। डीप डीप फ्रिज को तो छोड़ देते हैं क्योंकि उसका कुछ लेना देना नहीं है।
हाँ, हाँ, और मिक्सर ग्राइंडर चाहिए।
मिक्सर ग्राइंडर मतलब पाँच स्टेशन हो गए अपने पास और पाँच स्टेशन पे दो ही जनता काम करेगी।
हाँ। आराम से, ऐसा नहीं है कि एक यहाँ पे स्टेशन है और एक यहाँ पे, उसका जो डिस्टेंस है वो एकदम बाजू-बाजू।
हाँ। समझ गया।
जैसे कि आप अपने घर पे काम करते हो कि चूल्हे पे दो रहते हैं, तो आप इस पे भी यहाँ पे दाल चढ़ाते हो, यहाँ पे चावल चढ़ाते हो, इस तरह का कॉन्सेप्ट है।
करेक्ट हाँ। समझ गया। समझ गया समझ गया। आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं है, इसकी वजह से आपके ज़्यादा एसक्यू चल जाते हैं। बट हमने जो अभी तक समझा हुआ है वो तो मतलब सिंपल गणित हमारा ये कहता है जितने कम एसक्यूज जितने कम तुम्हारे नंबर ऑफ़ एसक्यूज उतना धंधा तुम्हारा ज़्यादा चलता है।
हंड्रेड परसेंट।
ये हम अभी तक का हमारा है।
नहीं, वो डिपेंडिंग ऑन जैसे आपने स्टार्टिंग में बोला है।
बट आपने आपने एक इनोवेशन कर दिया, आपको शेफ नहीं चाहिए।
हाँ। हाँ।
अब जिसके पास शेफ है उसके लिए तो एसक्यू कम रखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूनिट इकोनॉमिक्स उसी पे चलती है।
एग्जैक्टली। एग्जैक्टली।
आपका शेफ नहीं है तो आपके लिए तो हर प्रोडक्ट सरी का हो गया।
हाँ।
तो आपके लिए सामने देखने वाले को मेनू ज़्यादा दिखता है, लेकिन अंदर के लिए तो सब सेरी का ही है।
एग्जैक्टली। हाँ। इससे हाँ।
समझ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और मुझे ये बताइए कि आपने ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये पॉइंट मिस हुआ कि शेफलेस ये कंसेप्ट कहाँ पे क्रिएट हुई?
ये बेसिकली हम लोग ने जब हमारा रेस्टोरेंट ये लिया कोविड के अंदर, तो हमने रन करना शुरू किया, तब तक तो हमको पता ही नहीं था ये कैसे क्या होता है।
हम्म हम्म। करेक्ट। तो पहला कस्टमर या फिर पहला दिन उसके लिए तो शेफलेस नहीं था।
नहीं, नहीं, बिल्कुल 1 साल तक शेफलेस नहीं था।
क्या बात है।
इसके अंदर मैं एक पॉइंट जोड़ना चाहूँगा कि जो रेस्टोरेंट 90% बंद हो जाते हैं, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सब लोग जो भी चालू करता है वो माइंड से रेडी नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
क्या रेडी नहीं होता मैं बताता हूँ, ये धंधा 14 घंटे का धंधा है।
हम्म। हंड्रेड परसेंट अठारह घंटे का धंधा है भाई, गलत मत बोलना।
<laughs>
चार घंटा कहाँ छोड़ दिया आपने। सुबह पाँच बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक मरवानी ही पड़ती है, कोई दूसरा वर्ड नहीं है उसके लिए। रेस्टोरेंट चालू करने का है तो तुम्हें ये सब कुछ करना ही पड़ेगा।
हाँ, और इसके लिए आदमी माइंड से रेडी, क्योंकि उसने 9 से 5 का जॉब किया होता है, उसको संडे छुट्टी चाहिए होती है और संडे अपना सबसे ज़्यादा धंधा होता है।
बराबर है। करेक्ट। हम्म।
दिवाली, होली, रक्षाबंधन सब कुछ आप यहीं मनाओगे, क्योंकि जब सबकी छुट्टी है तब अपना सबसे ज़्यादा धंधा है।
करेक्ट। तब तुम्हारा काम है, सबसे ज़्यादा धंधा है। परफेक्ट है एकदम।
इसके लिए माइंड से कोई रेडी होता नहीं है।
समझ गया, समझ गया।
वो चालू तो कर देता है एकदम एक्साइटमेंट में, बट जब बैठने की बारी आती है तब उसको समझ में आता है कि भाई टिकाना बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म। <laughs> आनंद भाई मेरे को एक बात बताना, आपका जब बैकग्राउंड देखता हूँ तो आप एनालिस्ट थे।
हाँ, मैं सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट।
एनालिस्ट मतलब सबसे वेला आदमी, साल भर में पाँच ही डील मारने का है, बराबर है कि नहीं?
<laughs> अरे
साल भर में पाँच ही डील मारने का है, बड़ा खेलने का है, रोज रोज की झंझट चाहिए नहीं अपने को। आपने ये रोज का झंझट वाला धंधा क्यों चुना फिर?
अब देखिए, मैं अगर रिसर्च एनालिस्ट का काम कंटिन्यू करता, अभी आज कंपनी का वैल्यूएशन 150 करोड़ रुपए है, मुझे अगर 150 करोड़ रुपए बनाने होते तो कितने साल लगते?
हम्म। बराबर है। तो जीरोधा वाले ने तो यार इतना बड़ा बना लिया तो हाँ स्टार्टअप भी करा बट अपने
उन्होंने भी तो स्टार्टअप ही करा ना। ऐसे रिसर्च एनालिस्ट अगर काम करता मैं, है ना, जैसे आप बोल रहे हो 5 डील, मैं वो करते था 5-5 डील, कितने साल मुझे लगते 150 करोड़ की वैल्यूएशन?
हाँ हाँ हाँ। करेक्ट। डेढ़ सौ नहीं वो तो देखो फाउंडर तो फाउंडर होता है भाई।
15-20 साल निकल जाते हैं मेरे।
हाँ।
जब मैंने खुद का स्टार्टअप करा तो आज ये वैल्यूएशन जो आप देख रहे हो, ढाई साल में डेढ़ सौ करोड़ की वैल्यूएशन बनी।
हुँ। करेक्ट, करेक्ट।
आप जीरोधा की बात करते हो तो अगर वो स्टार्टअप किया तब जाके ये वैल्यूएशन, खुद का धंधा आप करोगे तो वैल्यूएशन बनेगी।
तब जाके बना, बराबर है। तो मतलब मेरा कहना ये था कि मतलब इन्वेस्टमेंट साइड पे उस टाइम पे तो बहुत ज़्यादा बूम चल रही थी कि हर कोई नया-नया अपना स्टार्टअप खोल रहा था। तो आपने फाइनेंशियल प्रोडक्ट निकालने से सिवा ये मतलब आग वाला खेल क्यों किया आपने?
जो मैंने आपको बताया कोविड के टाइम पे हम फूड बना रहे थे तो मार्जिन वाला धंधा ये दिखा, ये लगा कि ये मार्जिन वाला धंधा है।
समझ गया, समझ गया। समझ गया। तो आपने पहले 1 साल फिर विद शेफ़ चलाया।
हविज शेफ चलाया और उसमें हमको ये समझ में आया कि ये तीन सौ पैंसठ दिन का धंधा है, इस साल तीन सौ छियासठ लीप ईयर है, है ना।
हुँ। लीप ईयर है, करेक्ट, हाँ।
अब कोई भी शेफ है वो तीन सौ पैंसठ दिन तो काम कर नहीं सकता, बीमार भी होगा बेचारे को, गांव भी जाना होगा, कोई शादी वादी ये कुछ भी आएगा।
हुँ। करेक्ट. करेक्ट. राइट, राइट.
अब जिस दिन वो छुट्टी पे है उस दिन आपका पूरा खेल बदल गया।
हुँ। करेक्ट.
जो कस्टमर आपके रिपीटेड है वो बोलेंगे कि यार सर कल जो आए थे वो टेस्ट नहीं है आज।
बिल्कुल, बिल बिल्कुल बराबर।
और शेफ भी बड़े शाणे होते, उसको पता दिवाली आ रही है तो बोलेगा मुझे गांव जाना है, मेरी सैलरी बढ़ाओ नहीं तो मैं जा रहा हूँ गाँव।
हाँ। हाँ। गाँव जा रहा हूँ, करेक्ट।
तो आप पूरे के पूरे उस पर डिपेंडेंट हो। तो हमने कहा यार हम इससे बड़ा तंग आ गए।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट. हुँ, हुँ।
तो हमने जब फ्रेंचाइजी मॉडल लॉन्च किया तो हमने कहा जो जो प्रॉब्लम्स हमने फेस किए वो हमारे फ्रेंचाइजी ओनर्स को ना फेस करनी पड़े, वो सब चीज़ों को एलिमिनेट करके एक मॉडल तैयार किया।
हुँ। हुँ। परफेक्ट, तो आपका एनालिस्ट वाला माइंड चालू हो गया उधर कि क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ?
<laughs> किसको कैसे एलिमिनेट किया जाता? हमने कहा यार शेफलेस कर दो।
हुँ। हुँ।
शेफलेस मतलब क्या, मैं सिंपल टर्म में समझाता हूँ।
हुँ।
मैगी बनाते हैं आप घर पे, आप बनाते हैं, मैं बनाता हूँ या कोई भी थर्ड पार्टी बनाए, ऑलमोस्ट सेम बनती है।
करेक्ट, मैं बनाता हूँ। करेक्ट, सरीखी बनती है।
खाली इतना हो सकता है आप सूपी बनाओ मैं ड्राई बनाऊं, ऐसा इतना फर्क रह सकता है, बाकी सरीखी बनती है।
करेक्ट, थोड़ा हाँ। बराबर है।
अपन ने सारी रेसिपी ऐसी कर दी, सारी एसओपी ऐसे डेवलप कर दी कि वो कोई भी बना सकता है और सरीखी बनेगी।
हुँ। हुँ। समझ गया, समझ गया।
दैट इज शेफलेस.
शेफलेस, करेक्ट, तो करेक्ट, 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 बहुत बढ़िया।
मैगी का जो एग्जांपल दिया मैंने।
तो उसके बाद में अपना तो पहले महीने में, पहले क्वार्टर में और वो 150 की जर्नी बता दो आप मुझे।
हाँ, अब ये एक साल तक हमने रन करते गए तो प्राइस बढ़िया था, सारी प्रोडक्ट्स एक अम्ब्रेला के नीचे अवेलेबल थे।
हुँ। हुँ।
अगर पांच दोस्त आ रहे, किसी को फ्रेंच फ्राइज खाना है तो भी अवेलेबल है, किसी को मोहितो पीना है तो भी अवेलेबल है, और किसी को पिज़्ज़ा खाना है तो भी अवेलेबल है, तो कोई खाली नहीं जा रहा है, ठीक है।
करेक्ट। हुँ। करेक्ट। करेक्ट। हुँ।
और दूसरा, कस्टमर के बीच में हम थोड़े पॉपुलर हो गए हमारे एरिया के अंदर, तो कस्टमर ने खुद बोला कि हमको आपकी फ्रेंचाइजी चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। समझ गया, समझ गया।
तब हमने सर्च करना शुरू करा, अरे फ्रेंचाइजी होता क्या है।
क्या बात है! बढ़िया।
तब तो अपन को आइडिया नहीं था कि फ्रेंचाइजी क्या है।
समझ गया। बट आपने as a analyst Jubilant Foods को तो स्टडी किया ही रहेगा ना?
हाँ किया है।
जुबिलेंट फूड्स को तो ऐसा है कि मतलब कोई इन्वेस्टर India का है नहीं, कि जिसने जुबिलेंट फूड्स को स्टडी नहीं किया रहेगा।
India का सबसे मतलब अगर सबसे बढ़िया रिजल्ट या आपको देखा जाए ग्रोथ दिया है किसी ने तो जुबिलेंट फूड ने दिया है दस साल लास्ट डिकेड के अंदर।
करेक्ट। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट.
हाँ
तो जुबिलेंट फूड्स का तो बना-बनाया धंधा है फ्रैंचाइज़ वाला, तो वो आपने फिर कैसे व कुछ उसमें इनोवेट किया या वैसे ही कॉपी किया?
हाँ, वो उसका और हमारा में तो कोई फर्क मतलब एकदम ही अलग है ना, कोई सेम सिमिलैरिटी है ही नहीं ना।
समझ हाँ।
वो तो एक पिज्जेरिया है, हमारा पहला ही कॉन्सेप्ट है ना हम कोई पिज्जेरिया ब्रांड है ना कोई बर्गर चेन है।
करेक्ट। करेक्ट।
हम एक छत के अंदर अस्सी से ज़्यादा वैरायटी दे रहे हैं, जैसे pizza, sandwich, burger, nachos, momos, milkshake, mojito, सबके लिए सब कुछ अवेलेबल है।
बढ़िया, बढ़िया। मैं अगर ढंग से समझ पा रहा हूँ, तो मेरे ख़्याल से आप एक वेंडिंग मशीन टाइप हो।
हाँ।
जैसे वेंडिंग मशीन लगी हुई रहती है, आप किसी भी स्टेशन पे चले जाओ, एयरपोर्ट पे चले जाओ, वेंडिंग मशीन लगी हुई रहती है, आपको सब दिख रहा है, क्या चाहिए, उसमें बटन दबाओ, पैसा डालो, नीचे से आ जाता है।
हाँ। हाँ।
वैसे ही अपना शेफलेस मॉडल बन गया है, सारा का सारा मेनू दिख रहा है, ऑर्डर करो, अंदर कोई ऐरा गैरा नत्थू वगैरह कोई भी रहे, उसको उससे मैगी तो सरी की बनने वाली है, पिज़्ज़ा सरी का बनेगा, पास्ता सरी का बनेगा, वो खाली गरम-गरम आपको आके सर्व करेगा।
हाँ। एग्ज़ैक्टली। बिल्कुल।
बढ़िया, बढ़िया। तो आपने एक वेंडिंग मशीन टाइप business बनाया, कहीं पे भी India में कहीं पे भी जाओ, सेम ही मिलेगा आपको।
हाँ। हाँ।
बहुत बढ़िया।
और सामने वाले का हेडेक बच गया, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
हेडेक बच गया है। Yes, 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 yes.
Chef पे डिपेंडेंसी, वो खत्म कर दी।
करेक्ट, शेफ़ पे डिपेंडेंसी नहीं है, करेक्ट। तो आप किसी को भी मतलब किराना दुकान जैसा हो गया ना, किराना दुकान जैसा हो गया कि घर वाला कोई भी रहे, अंदर जाए, बना के आन के दे दो।
10th पास है हाँ। चलेगा।
बहुत बढ़िया।
कोई आपको बोलता है, आप जितने भी लोग धंधा कर रहे हैं यहाँ पे, सबने ये प्रॉब्लम फेस की होगी, अचानक से आदमी बोलता है मेरे को गाँव जाना है।
हुँ। हुँ।
अब ओनर बेचारा वापस आ गया गल्ले का गल्ले पे।
करेक्ट, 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 करेक्ट। गल्ले का मतलब वो आपके इसमें तो किचन में चला गया।
हाँ, लेकिन हाँ, सब कुछ कर रहा है, ट्रे भी उठा रहा है, सब कुछ है, है ना?
वो बर्तन भी माँज रहा है, बना भी रहा है। हुँ, करेक्ट। हुँ।
बट अब और आपको फिर वो क्या करना पड़ता है, आपके जो एम्प्लॉयी उसके हाथ पैर जोड़ने पड़ते हैं, भाई मत जा, भाई मत जा।
हुँ। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट.
यहाँ टेंशन नहीं है आप, ठीक है जाना है, कोई बात
हुँ, हुँ। चले, कोई दिक्कत नहीं है। बराबर है, बराबर है, बहुत सही। आप थोड़ा-सा जर्नी बता दीजिए मुझे कि पहला जो कस्टमर आया, उससे आपने कैसे लर्न किया और फिर 150 तक कैसे पहुँचे?
नहीं। हम्म। हाँ, अब हमने लर्न ऐसे किया, हमको तो इतना नॉलेज था नहीं इसके बारे में, आज भी सीख ही रहे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो अब सीखे कैसे? कस्टमर से पूछते थे कि कैसा लगा, क्या लगे?
करेक्ट।
तो India में कस्टमर इतने अच्छे हैं कि वो डायरेक्टली कभी नेगेटिव फीडबैक नहीं देते, कुछ-कुछ देते भी है।
हुँ। वो बहुत बहुत बड़ी दिक्कत है India की, कि मुँह से कोई बुरा नहीं बोलता, डायरेक्टली नहीं बुरा बनता है, अपने को थोड़ा अंदर जाके समझना पड़ता है।
<laughs> हाँ। समझना पड़ता था।
Between the lines, reading between the lines जो बोलते हैं वो समझना पड़ता है।
तो हमने कहा यार अब क्या सॉल्यूशन करा जाए?
हुँ।
तो इसमें हमने क्या किया कि कस्टमर जो भी आ रहे हैं, वो झूठा क्या है, मतलब छोड़ के क्या जा रहे हैं वो देखो।
हुँ। ओह! Interesting, very interesting.
मतलब कोई आदमी India में पैसे दे के भी अगर झूठा छोड़ के जा रहा है, मतलब उसको सच में नहीं अच्छा लगा है।
हुँ। हुँ। क्या बात है! क्या बात है! एकदम क्लियर है, बहुत क्लियर है।
मतलब उसको सच इतना खराब लगा है कि साला पैसा दे के भी मैंने
पैसा देके भी छोड़ के जा रहा है तो मतलब तो खत्म ही हो गई कहानी।
तो हम हमेशा ये देखते थे कि प्लेट में क्या बचा है।
क्या बात है! बहुत बढ़िया।
और जो बचा है फिर उसको साइड में लेके पूछते थे कि सर आपने ये क्यों छोड़ा? तो बोल कोई बोल रहा है मेरा पेट भर गया, तो हम उसको बोलते थे सर पेट भर गया तो मैं पार्सल कर दूँ आपको?
हाँ। हाँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो बोलता था कि नहीं, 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 तो हमको समझ में आया कि फिर हम बोलते थे कि आप प्लीज़ बताइए, देखिए हम भी नए हैं, आप हमको जितना बताएँगे हम उस हिसाब से उसको इम्प्रूव कर पाएँगे।
इंटरेस्टिंग। करेक्ट। करेक्ट।
तो कस्टमर के फीडबैक लेते गए और उसको इम्प्रूवमेंट करते गए, करते गए, करते गए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये ख़ासियत होती है पता है क्या? जो भी दिल से धंधे को प्यार करता है ना, उसके पास कितना भी नॉलेज नहीं रहा तो चलेगा, बट उसके मन में इतना हंगर रहता है ना कि मैं मेरे कस्टमर को कैसे अच्छे से सर्व करूँ।
हाँ। सही बात है।
और ये जो आपने बोला ये बहुत कम लोग करते हैं कि बैठ के अपने कस्टमर को ऑब्जर्व करना, कस्टमर ने पहला निवाला खाने के बाद उसके मुंह और आंखों के एक्सप्रेशंस कैसे थे, उसने क्या छोड़ा, छोड़ने के बाद उससे मतलब जिसने खाया वो तो ठीक ही है, शायद अच्छा रहे बुरा रहे, बट जिसने छोड़ा वो तो हंड्रेड परसेंट बुरा है।
हम्म। हाँ। हाँ। सही बात है। हाँ। Exactly exactly. और क्यों पैसा देके अगर कोई छोड़ रहा है तो हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक रही है।
Correct. Correct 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 correct. तो मतलब सबसे इम्पोर्टेंट लर्निंग ये है कि तुम्हारा जो सबसे बुरा कस्टमर है वो तुम्हें सबसे ज़्यादा सिखा के जाता है।
सही बात है।
जो तुम्हारा सबसे बुरा कस्टमर है वो तुम्हें सबसे ज़्यादा सिखा के जाता है। ये एकदम मतलब कोई भी धंधा रहे, होना तो सेम ही है।
हाँ बिल्कुल।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तो फिर आपने नेक्स्ट एक पहला फ्रेंचाइज दिया।
फिर हाँ नहीं फ्रेंचाइजी दिया तब तक हमको आइडिया नहीं था।
अच्छा हाँ।
फिर फ्रेंचाइजी की इंक्वायरी आनी शुरू हुई, तब हमने फ्रेंचाइजी देना शुरू करा।
हाँ। समझ गया।
फिर देते गए देते गए, फिर
क्या नाम था आपका पहले फ्रेंचाइज वाले का?
सबसे पहले हमने उधना दर्शन पान वाला करके हमारा।
दर्शन पान वाला।
हाँ।
वो जान पहचान में थे या बाहर की पूरा मतलब उन्होंने आया खाए?
नहीं नहीं, बाहर से सब कस्टमर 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 ही वो बोलते हैं कि भाई हमको भी हमारे एरिया में ऐसा कुछ Zorko जैसा चालू करना है।
कस्टमर, समझ गया। करेक्ट करेक्ट। ये मेरे ख्याल से ये सबसे बड़ी चीज़ रहेगी कि वर्ड ऑफ माउथ से ही वायरलिटी आती है।
ये हंड्रेड परसेंट।
यस।
फिर हमको समझ में आ गया कि जब फ्रेंचाइजी को हमको फास्ट एक्सपांड करना था, क्योंकि मॉडल रेडी था, उसको रेप्लिकेट करना है, तो अब कैसे किया जाए?
हम्म। हम्म बराबर है। हम्म।
तो हमने क्या किया कि अब अनजान किसी को भी आप पिच करो कि भाई आप मेरी फ्रेंचाइजी लो, आठ नौ लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है तो आप तो करोगे नहीं, है ना।
हम्म। करेक्ट, तो नहीं लेगा। बराबर है बराबर है।
तो हमने क्या करा कि हमारे पास जो भी कस्टमर महीने में चार बार से ज़्यादा आ रहा है,
हम्म। तो आप कैसे गिनते थे उस चीज़ को कि ये बंदा चार बार आ रहा है?
सॉफ्टवेयर जैसे आप कहीं पे भी जाते हो कोई भी रेस्टोरेंट में, आपसे नाम और नंबर लिया जाता है सब जगह, तो उसमें दिखता है, रिफ्लेक्ट होता है कि भाई चार बार, है ना,
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। परफेक्ट है परफेक्ट है। ये मेरे ख्याल से सबसे अच्छा यूज़ केस है किसी भी सॉफ्टवेयर को लगाने का कि आपके लॉयल कस्टमर को अगर आपको ढूंढना है तो आपका वेटर या आप खुद या आपकी बीवी नहीं बता सकती, आपको सॉफ्टवेयर की हेल्प लेनी ही पड़ेगी लॉयल कस्टमर को समझने की।
सौ टका।
और मतलब आपने तो लॉयल कस्टमर से फ्रेंचाइज लिया, बट दुनिया का अगर आप किसी भी धंधे को अगर देख लो, अगर कोई धंधा बढ़ता है तो एक ही चीज़ पे, मतलब मैं तो बोलता हूँ कि दुनिया का आठवां अजूबा, धंधे का अगर आठवां अजूबा कुछ है तो है लॉयल कस्टमर।
हम्म। हंड्रेड परसेंट।
अगर तुम्हारे पास लॉयल कस्टमर नहीं है तो तुम्हारा धंधा नहीं बढ़ सकता, और अगर तुम्हारे पास लॉयल कस्टमर है तो तुम्हें दुनिया में कोई बढ़ने से नहीं रोक सकता।
हाँ।
तुम पंद्रह महीने में 170 फ्रेंचाइज भी खोल सकते हो।
हंड्रेड परसेंट।
क्या बात है, बढ़िया।
मैं तो बोलता हूँ हजार भी खोल सकते हैं लोग।
Correct correct.
हाँ।
नहीं उस, उसके लिए तो कुछ है ही नहीं ना तुम्हारे पास, वो तो चेन बन गई अभी, लॉयल कस्टमर की चेन बन गई, बढ़ते जाएगा वो।
हाँ हाँ। हाँ। यस। हाँ।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तो आपने शॉप हाँ।
तो बस वहाँ से कारवां शुरू हो गया। तो हम लोग जैसे पिच करते थे, तो अगर या तो आपके पास इन्वेस्टमेंट होगा तो आप करेंगे, और आपके पास नहीं होगा तो आप किसी ना किसी फ्रेंड को फ्रेंड को बताओगे।
हम्म। करेक्ट। किसी फ्रेंड के पास या मतलब हर कोई तो बात करता ही है। हम्म।
ग्रुप में बैठे हो, कोई सोच रहा है तो आप उसको सजेशन दोगे कि यार
बिल्कुल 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 बिल्कुल। वो मैं तो बता रहा हूँ ना, जितने भी 9 से 5 वाले लोग हैं, तो अगर 4 लोग अगर कहीं पे जाके बैठे, तो उसमें से एक ना एक बार तो ऐसा निकलता ही है कि यार कुछ स्टार्ट करने का है खुद का और वही आपका सबसे बेस्ट टीजी है कि उसके मन में एक बार आया था, मैंने उसको ट्रिगर किया कि हमारे पास अपॉर्चुनिटी है, तो ग्रैब करते हैं।
हम्म। हाँ।
बढ़िया।
बहुत सिंपल है और
हुँ, और अभी एक एक फ्रेंचाइज़ को सेटअप करने में कितना टाइम लगता है?
वो डिपेंड करता है सामने वाले की एजेंसी पर। इसमें हमने फ्रीडम दे रखी है।
Okay, okay.
सबसे बड़ी खासियत ये एक तो नो रॉयल्टी मॉडल है, नो प्रॉफिट शेयरिंग है और दूसरा फर्नीचर के लिए कोई बर्डन नहीं है।
हम्म। हम्म। करेक्ट। समझ गया, आप अपना फर्नीचर खुद चूज़ कर सकते हो।
खुद चूज़ कर सकते हो, आपको OLX से सस्ता मिलता है, लो ना भाई, आपके पैसे बच रहे हैं, ये हमारे लिए सबसे अच्छी चीज़ है।
समझ गया। बट आपने कभी चाइना का सोर्सिंग एक्सप्लोर नहीं किया क्या? जैसे ये चेयर है, ये चेयर अगर मेरे को अगर मैं रिटेल मार्केट में लेने के लिए जाऊँ तो ये ₹10,000 की चेयर आती है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
वही अगर मैं इसको चाइना से अगर मँगाऊँ तो ये 2000 की चेयर आएँगी और आपकी जो स्पीड है, मेरे ख़्याल से तो ऐसा रहेगा कि आप आप चाइना से सोर्स करो और डाल दो।
India. गौरव भाई गौरव भाई made in India.
Made in India.
Zorko is an Indian brand और सब कुछ मेड इन India ही रहेगा, नहीं चाहिए चाइनीज़।
hmm. अच्छा, अच्छा नहीं चाहिए चाइनीज़।
नहीं।
अच्छा, बढ़िया, कोई दिक्कत
बनाएँगे अपन इधर ही बनाएँगे, 2000 में बनानी होगी तो, है ना?
समझ गया, समझ गया।
ऐसा कुछ लेके आएँगे कि इधर ही बने।
समझ गया।
और आप में से कोई अगर देख रहा है, कोई ऐसा है जो बना सकता है तो करे हमें कांटेक्ट, उनको भी अपॉर्चुनिटी देंगे।
क्या बात है! क्या बात है! ये बात ये बात यस, यस ये करेक्ट, करेक्ट क्यों चाइना के पास जाएँगे?
क्यों चाइना के पास जाएँगे गौरव भाई?
ये परफेक्ट है।
अपने यहाँ पे India में, महाराष्ट्र में कमी तो फिर कोई कांटेक्ट करेगा उसको रोजगार देना यार, क्यों वहां से इंपोर्ट करूंगा?
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। करेक्ट, करेक्ट. करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट और भारत के एंटरप्रेन्योर्स ने, भारत के धंधे वाले ने अगर ये ठान लिया कि मेरे को ये करने का ही है, अगर हम लोग मोबाइल बना सकते हैं, हम लोग ब्लूटूथ बना सकते हैं, अगर बोर्ड पूरा का पूरा जो पहले चाइना में बनाता था, अब India में बनाना चालू हो गया, तो रियल हाँ, तो रेस्टोरेंट का फर्नीचर भी India में बनना चालू हो जाएगा।
हम्म। <laughs> हर चीज में ना। और फर्नीचर में फर्नीचर में तो अपना कोई तोड़ नहीं है। आप पुराने अपने फर्नीचर देखो, मतलब 50-50 साल पुराने भी जो चेयर बनाई वो चली रहती है।
हुँ। हुँ। अभी चल ही रही थी, 100% 100% और हुँ।
मतलब फर्नीचर के अपने पास कारीगर देखो गजब के, मतलब।
करेक्ट, करेक्ट। तो भाई किसी को भी अगर रेस्टोरेंट रिलेटेड मतलब आपका साइन बोर्डेज हो गया, आपका फर्नीचर हो गया, आपका मिक्सर ग्राइंडर हो गया, डीप फ्रीज़र हो गया, कुछ रहे तो आनंद भाई को ज़रूर कांटेक्ट करना क्योंकि आपके लिए 2000 से भी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली है अगले एक साल में।
हाँ।
बहुत बढ़िया। यस सर, तो उस तरीके से अपन बढ़ते गए। एक चीज़ मुझे जो खटकी वो खाली इतनी थी कि जो रेवेन्यू आपने बताया अ, अपने हर आउटलेट का, वो थोड़ा-सा मुझे एवरेज टाइप लगा कि मतलब ऐसा है कि कोई अगर अच्छा पानीपुरी वाला भी रहेगा ना, वो भी ज़्यादा कमा लेता है।
हाँ। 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 ठीक बात।
उसके लिए अपन क्या करने वाले हैं?
हाँ, बेसिकली वो रेवेन्यू के अंदर मैं आपको दो चीज़ें बताता हूँ।
हुँ।
हमारे जितने भी आउटलेट्स हैं उनका मेजर फोकस टायर 2, 3, 4 पे है।
हुँ। करेक्ट।
जैसे कि आपने बीच में भी सुना होगा, हम मेट्रो सिटीज़ या बड़ी सिटीज़ या मॉल्स उनको टारगेट ही नहीं कर रहे हैं।
हुँ। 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 परफेक्ट है, कोई दिक्कत ही नहीं है।
तो हमारा ऑपरेशनल कॉस्ट ऑलरेडी कम होता है, है ना?
करेक्ट।
तो रेवेन्यू भी ऑब्वियसली और टिकट साइज भी हमारा आप देखोगे दो सौ रुपये टिकट साइज़ है।
हम्म। एओवी आपका ₹200 का है, एवरेज टिकट वैल्यू आपका ₹200 का है, हाँ।
हाँ हाँ हाँ। तो उस हिसाब से हमारा ये रेवेन्यू है और इसके लिए हम दूसरा मार्केटिंग में सपोर्ट करते हैं, है ना?
समझ गया। करेक्ट। आप मार्केटिंग में क्या-क्या सपोर्ट करते हो वो बता दीजिए मुझे?
हाँ, बेसिकली स्टार्टिंग के अंदर हम फिफ्टी थाउजेंड का हर एक फ्रेंचाइजी ओनर को बजट अलॉट करते हैं जब ओपनिंग के पहले।
परफेक्ट है। हम्म।
उसके अंदर हम म्यूचुअली हमारी टीम और वो मिलकर डिसाइड करते हैं कि हमारे एरिया में क्या चलेगा।
हुँ।
जैसे कुछ कुछ एरिया है जिनके टाउन में है हमारा, जिसमें बीस हज़ार पच्चीस हज़ार की आबादी है, तो वहाँ पे सोशल मीडिया से एक बात नहीं बनेगी क्योंकि गांव में सब एक दूसरे को जानते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो वहाँ तो अगर हम साइकिल भी घुमा दे तो पूरा पब्लिसिटी हो जाएगा।
समझ गया, समझ गया। हुँ।
तो वहाँ पे साइकिल करेंगे, कहीं पे बार्टर करना है बार्टर करेंगे।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हुँ। हुँ।
बार्टर मतलब आपका कपड़े की दुकान है और मेरा फूड का है, हम एक दूसरे को वो नहीं कर रहे हैं, है ना?
करेक्ट। हम्म। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट.
तो आपके यहाँ पे मैं डिस्काउंट के कूपन रखवाऊंगा कि आपके यहाँ कोई भी कस्टमर आए तो उसको ये दीजिए तो नौ रुपये में मोहितो मिलेगा।
परफेक्ट है एकदम। 14 अ, स्टेप वाला स्ट्रैटेजी हो गया कि कस्टमर पहली बार आएगा, एक्सपीरियंस करेगा तो बार-बार आते रहेगा।
हाँ हाँ, फिर बार बार आएगा। हमारा क्वालिटी प्रोडक्ट सब में दम है तो वो वापस रिपीट आएगा।
परफेक्ट है एकदम। परफेक्ट है एकदम, परफेक्ट है।
तो ये फिफ्टी थाउजेंड वाला करते हैं। फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं तो अगर ऐसा लगता है कि कोई फ्रेंचाइजी वीक है तो उसको फिफ्टी फिफ्टी सपोर्ट करते हैं।
हुँ। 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 समझ गया।
फिफ्टी परसेंट मार्केटिंग का बजट हम देंगे और फिफ्टी वो देंगे।
क्या बात है! ये बहुत बढ़िया कर दिया आनंद भाई आपने, ये बहुत बढ़िया किया।
हंड्रेड परसेंट।
मेरे ख़्याल से मतलब जो बढ़ रहा है वो तो बढ़ ही रहा है, बट जो पीछे छूट गया उसको आगे लेके जाना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, उसका हाथ धरना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
हाँ, उसका हाथ, क्योंकि क्योंकि नाम तो हमारा है ना, बोर्ड तो Zorko का ही लगा है।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट.
कल उठ के वो खराब एक्सपीरियंस किसी कस्टमर का होता है, नाम किसका खराब होगा?
100% Zorko का ही खराब होने वाला है।
फ्रेंचाइजी ओनर के लिए तो वो एक आउटलेट है, लेकिन हमारे लिए तो हमारी पूरी ब्रांड वैल्यू है, तो हम तो ध्यान देना ही है हमको तो।
करेक्ट. करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट. Yes. Yes, yes, yes. तो ये बहुत अच्छा किया आपने कि 50-50 के हिसाब से आप फिर मार्केटिंग करना स्टार्ट करते हो।
और कहीं ऐसा लगता है कि भाई अपने को सिक्सटी भी करना है, सिक्सटी भी करते हैं।
हुँ। आनंद भाई मैं थोड़ा-सा एक यहाँ पे बताना चाहूँगा, हमने ईज़ो में एक बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट बनाया हुआ है, उसका नाम है गूगल रिव्यू कार्ड।
हाँ,
वो हम लोग पूरे भारत को फ्री में दे रहे हैं, किसी से कोई पैसा नहीं ले रहे।
बराबर,
मैं ये चाहूँगा कि हमसे लो, कहीं से भी लो, कोई दिक्कत ही नहीं है, बट सबसे इम्पोर्टेंट है कि गूगल पे रिव्यू लेना बहुत इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल।
आपके जैसे आपके प्रोडक्ट में दम है, तो जैसे ही एक कोई कस्टमर सक्सेसफुल हो गया, तो मेरे ख्याल से 100 लोग अगर अपने रेस्टोरेंट में आते हैं ना, तो उसमें से 50 लोगों ने तो भी ये बोलना चाहिए कि मैं आपको रिव्यू दे देता हूँ।
हम्म, सही बात है।
आप आसानी से क्यूआर कोड स्कैन करके रिव्यू ले लो। रिव्यू लेने से क्या होता है ना कि हर बंदा आजकल हर कोई अपना मोबाइल खोल के ही जाता है बाहर, एक बार तो डालेगा और डालने के बाद उसको अगर अच्छे रिव्यूज़ दिखे, अच्छे फोटोज़ दिखे, अच्छा डिस्क्रिप्शन दिखा, तो वो टेम्पटिंग हो जाता है कि यार मेरे को जाना है तो यहीं पे जाने का है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म, हाँ, हम्म,
तो आपको जब भी लगे, जो भी Zorko के फ्रेंचाइज को अगर चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर लीजिए, आपके लिए गूगल रिव्यू कार्ड हम लोग अच्छे से भेज देंगे और उससे आपको business में तरक्की आ ही जाएगी।
बिल्कुल।
यस, तो आपने अभी बताया मार्केटिंग के लिए आपने बहुत अच्छे-अच्छे तरीके बताए कि हम अ, लोकली रिक्शा चला लेते हैं, रिक्शा चलाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ। हाँ।
फिर बार्टर वाला सिस्टम भी आपने बता दिया और फुट इन द डोर जो स्ट्रैटेजी आपने बताई कि नौ रुपए में मोजिटो, तो कोई भी कॉलेज वाले बच्चे तो एक बार आती ही है और फिर मोजिटो अकेला तो लेगा नहीं, तो कुछ और भी ले ही लेगा, उससे अपना धंधा बढ़ना चालू हो फूड ब्लॉगर्स का भी बुलाते हैं, परफेक्ट।
हाँ। हाँ। वो आते ही है। बिल्कुल। फिर फूड ब्लॉगर्स को भी बुलाते हैं। हाँ।
तो फूड ब्लॉगर्स के लिए आपने क्या तिकड़म लगाया हुआ है कि एक फूड ब्लॉगर को आने के बाद कितना पैसा देना चाहिए? आप क्या कान मंत्र देते हो अपने फ्रेंचाइज को?
वो डिपेंड करता है सामने वाले की रीच कितनी है।
हाँ। समझ गया।
उसके लास्ट के 5 वीडियो देखते हैं।
हम्म।
उसमें सबसे बड़ा देखा जाता है कि सामने वाले की 5 वीडियो में पिन करके बहुत लोग रखते हैं।
हम्म। करेक्ट, तीन वो तो भूल ही जाओ।
वो भूल जाने का और बाकी के 5 देखने का।
हाँ, बाकी के पांच, करेक्ट। हम्म।
उसमें कैसी रीच आ रही है वो चीज़ें हम देखते हैं।
हम्म। समझ गया।
और जो रीच भी आ रही है वो हम ये कोशिश देखते हैं कि वो पूरी जगह पॉपुलर है या सिर्फ उसी रीजन, क्योंकि हमको ऐसा चाहिए जो उस सिटी में पॉपुलर हो, क्योंकि आउटलेट उसी सिटी के लिए और पब्लिसिटी उसी सिटी, तो हम रीजनल ढूंढते हैं।
हम्म। उस सिटी, उस सिटी में पॉपुलर है। हम्म। करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। बिल्कुल, बिल्कुल। समझ गया, मतलब गुजरात में गुजराती वाला, महाराष्ट्र में तो मराठी वाला बराबर है, वो वो वाला रीजन रहता है।
गुजरात में तो गुजराती ब्लॉगर ढूंढेंगे, महाराष्ट्र में तो महाराष्ट्रियन, क्योंकि उसका रीजन वही होगा। हाँ।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली। मैं भी हमेशा मेरे सारे जितने भी धंधे वाले लोग हैं उन सबको बताते रहता हूँ कि जब भी हम लोग इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बट उसमें आपका लॉजिक ये रहना चाहिए, उसके जो लास्ट रिसेंट पाँच से सात जो है उसमें देखो कि कितने हजार कितने लाख व्यूज़ है, उस हिसाब से पैसा डिफाइन करो।
हाँ। हाँ।
अगर किसी के एक लाख से नीचे अगर व्यूज़ है उसको तो बोलो भैया बार्टर कर ले, मैं आप, आप आते रहो, आप वीडियो बनाते रहो, खाते रहो जितना खाना है और निकल लो।
आओ।
और सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है ना कि अ, मतलब एक, एक ट्रिक आप ये यूज़ कर सकते हो कि जितने भी लोकल इन्फ्लुएंसर्स रहते हैं उनको एक क्या करो, आपका एक पिज़्ज़ा, एक अ, मतलब मोजिटो या फिर उनके फैमिली में जितने भी लोग रहेंगे उनका एक छोटा सा पैकेट बना के उनको गिफ्ट दे के आ जाओ। कुछ भी मत बोलो, कुछ भी मत बोलो, उनको खाली गिफ्ट दे के आ जाओ।
अच्छा।
जैसे ही उनके घर पे वो आएगा, वो बंदा, वो तो है इन्फ्लुएंसर, उसको चाहिए, इन्फ्लुएंसर मरा जा रहा है कि मेरे को कंटेंट मिले, मेरे को मिले।
हाँ। हाँ, सही बात है।
मैं खुद एक इन्फ्लुएंसर हूँ, मैं खुले आम बोलता हूँ, मेरा धंधा नहीं है इन्फ्लुएंसिंग का, मेरे को टॉपिक ढूंढना पड़ता है, बोलूँ क्या।
हाँ।
और मैं तो दिन में एक या दो ही डालता हूँ, वो लोग लोग तो है कि पांच पांच डालते हैं, उनको तो टॉपिक ही चाहिए कि क्या डालूं।
हाँ।
तो जैसे ही Zorko का वहां पे आएगा, वो लोग वीडियो निकाल निकाल के डालेंगे कि Zorko ने मेरे लिए ये फ्री में भेजा। और वो जो इमोशनल कंटेंट निकलेगा ना घर पे जाने के बाद, मतलब माँ दिख रही है, पापा दिख रहे हैं, दादी दिख रही है, बच्चे दिख रहे हैं, और वो भी बंदा खुश है, तो उससे आपकी वायरलिटी बढ़ जाएगी।
बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट आइडिया है और मैं इसको 100% इम्प्लीमेंट करूंगा।
<laughs> यस यस, कुछ नहीं, अपने को मैं आपको बताता हूँ, क्रेड ने भी ये किया था। क्रेड ने मतलब, अ, कुणाल शाह, उन्होंने क्या बोला कि जो भी क्रेड पे आएगा उनको हम लोग केक भेजेंगे।
हाँ, कुणाल शाह।
वो कहाँ पे? ऑफिस में।
अच्छा।
अब मान के चलते आनंद भाई ऑफिस में बैठे हुए, अननोइंगली एक केक आ गया, तो केक आया। अब केक आता है, आधा आधे किलो का केक आता है।
ऑफिस में सब
अब बंदा अकेला तो केक नहीं खा सकता, तो क्या बोलेगा, पांच जने आ जाओ भाई।
हाँ।
वो बोलेगा अरे आज तो तेरा बर्थडे नहीं है, कुछ नहीं है, क्यों आया केक?
कहाँ से?
तो बोले कि अरे मैंने क्रेड पे इंस्टॉल किया था तो उन्होंने केक भेजा। अब पाँच सौ रुपये का केक है, वो बटा सात आठ लोगों में, तो और सबने अभी और मेरे को भी केक आना चाहिए, तो आठ लोग आ गए।
हाँ।
अब उसका क्या हो गया कम।
सही बात है।
अब मैं अगर गूगल और फेसबुक को एक कस्टमर जोड़ने के लिए पाँच सौ रुपये दे रहा हूँ, उससे अच्छा सौ रुपये दे के सौ रुपये का केक खिला के कस्टमर जोड़ लेता हूँ। उसी तरीके से करना चाहिए कि आप अपने आजू बाजू के इन्फ्लुएंसर को खाली भेजो, वो बंदा आपको याद रखेगा ही रखेगा।
सही बात है।
यस। तो आपका अभी क्या टारगेट है? मतलब आप धंधा है एक बंदे का, उसको पाँच लाख छह लाख तक लेके जाने के लिए क्या करने वाले हो?
बिल्कुल, बिल्कुल ट्राई तो देखिए रहती है।
हाँ।
हम कोई रॉयल्टी ले ले नहीं रहे, कोई प्रॉफिट शेयरिंग ले नहीं रहे, तो उसका धंधा बढ़ेगा तो रॉ मटेरियल का कंजप्शन भी तो हमारा बढ़ेगा।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। हम्म। बराबर है, बराबर है।
तो हम तो हमेशा चाहेंगे कि उसका धंधा बढ़े, तो उसकी कोशिश तो हमेशा हमारी सपोर्ट टीम ट्राई करती रहती है।
हम्म। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। समझ गया। तो मतलब मैंने जितना देखा हुआ है कि डोमिनोज और बाकी जितने भी चेन्स है वो क्या करते हैं कि अपने रॉ मटेरियल में ही एक छोटा सा मार्कअप रखते हैं मार्केटिंग का।
हाँ।
तुम करो ना करो, आनंद भाई तो है, आनंद भाई जाके हर जगह पे जाके डंका पीटने वाला है कि Zorko ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। तो मेरे ख्याल से उसका तो इफेक्ट वहाँ पे आएगा ही डेफिनेटली।
हम्म।
बट आपने जो बोला कि फिफ्टी फिफ्टी वाला, उससे बेहतर ये हो सकता है कि हम लोग थोड़ा सा मार्कअप बढ़ाए या फिर अपना थोड़ा सा प्रॉफिट शेयरिंग थोड़ा कम करे, बट जितना भी आ रहा है ना वहाँ पे जो कस्टमर मेरे पास आए हैं उनके लिए रीमार्केटिंग करे।
हम्म। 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 बराबर।
आपके पास कस्टमर का फ़ोन नंबर आता है, आपने अगर कस्टमर का गूगल रिव्यू ले लिया, गूगल का जो हम लोग कार्ड देंगे उससे अगर रिव्यू ले लिया, तो आपके लिए फेसबुक और गूगल पे रीमार्केटिंग करना बहुत आसान हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
मेरे पास अगर हज़ार कस्टमर आए हैं तो हज़ार कस्टमर को ही फेसबुक और गूगल पे Zorko दिखता रहेगा और उनको लगेगा कि Zorko इतना बड़ा ब्रांड ही नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसा अगर एक बार परसेप्शन दिमाग में बैठ गया ना, तो आदमी घूम फिर के आएगा Zorko में ही।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो करना मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट है कि रीमार्केटिंग की जो ताकत है ना वो ज़बरदस्त है।
बिल्कुल।
जो मेरे पास कस्टमर आया, मेरे को मेरे पास जो कस्टमर नहीं है उसको अंदर लाने का कॉस्ट है पाँच सौ रुपये का, बट जो मेरे पास कस्टमर आया उसको फिर से वापस बुलाने का कॉस्ट है पचास रुपये का।
सही बात है।
तो आप अगर हर महीना खाली अपना धंधा दस टके से बढ़ाओगे, दस टके से हर महीना महीना महीना, तो मेरे ख्याल से जिस बंदे का भी रेवेन्यू तीन लाख रुपए का है और वो थोड़ा सा खर्चा करे, सात टके आठ टके का खर्चा करे और खाली दस टका अपना धंधा बढ़ाते रहे, तो तीन लाख का धंधा दस लाख तक आराम से जा सकता है।
हम्म।
वो एकदम सिंपल गणित है, हर महीना दस टका बढ़ाते रहो और अपना धंधा एक साल में तिगुना करो, बस सिंपल।
बिल्कुल। हम्म।
आनंद भाई मेरे को एक चीज बताना, मतलब मेरे लिए तो मारवाड़ियों के लिए अलग अलग ही किस्म की रिस्पेक्ट है, अलग ही किस्म की रिस्पेक्ट है।
बट आपके लिए तो डबल डबल इंजन है। मतलब जैसे यूपी में योगी है और ऊपर मोदी भी है तो आप तो है तो मारवाड़ी, उसमें भी जैन और उसमें भी सूरत से।
हाँ।
अरे बाबा रे बाबा तो मतलब उसमें
उसमें भी बनिया। और उसमें भी बॉटअप इन गुजरात।
हाँ वही तो सूरत सूरत वाला है तो बंदा तो खड़क खत्म ही हो गया।
बॉर्न हाँ हाँ।
तो आपकी जो अपब्रिंगिंग रही उसमें आप ऐसा क्या क्या आपको मतलब अगर आप बचपन में जाओ पाँच मिनट के लिए आँखें बंद करके तो ऐसा कौन सा पहला धंधे वाला वर्ड आपने समझा और आपको लगा कि साला ज़िंदगी यही है मेरी?
प्रॉफिट।
<laughs> तो आपके पिताजी भी धंधा करते हैं?
प्रॉफिट। मेरे पापा की इलेक्ट्रिक की शॉप थी।
क्या बात है, क्या बात है।
हाँ।
तो अभी चल रही है?
नहीं अभी थोड़े मतलब जो शॉप जहाँ पे थी वहाँ पे थोड़ा धूल वगैरह का इशू रहता है तो फिर डॉक्टर ने बोला कि धूल अंदर जाता है तो।
नहीं? हाँ। समझ गया। हाँ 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 हाँ। तो मतलब इन्वेंट्री, धंधा, रेंट, प्रॉफिट, कस्टमर, ये तो बचपन से ही चल ही रहा है दिमाग में, बिल्कुल।
हाँ। हाँ ये देखा है बट
आप कितनी बार गल्ले पे बैठे हो?
मैं बचपन में बैठा हूँ बट बहुत ज़्यादा तो नहीं दिवाली वगैरह के टाइम पे छुट्टी के टाइम पे बैठा हूँ।
हाँ। समझ गया। तो आपको गल्ला गिनना आता है मतलब।
हाँ जब दिवाली वगैरह के टाइम पे। हाँ गल्ला तो आता है। गल्ला तो धंधे की नींव होती है।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तो मतलब हमने हमारा जो प्रोडक्ट बनाया वो उसी के लिए बनाया। ये जो दो ही चीज़ों पे काम करता है। सबसे पहला जो तुम्हारा धंधा आ रहा है, जो तुम्हारा गल्ला हो रहा है, वो आपको हर टाइम पता होना चाहिए कि मेरा गल्ला कितना हुआ। मैं अगर यहाँ पे बैठा हुआ हूँ और मेरा अगर दुकान वहाँ पे चल रहा है तो मेरे को पता होना चाहिए कि मेरा गल्ला कितना हुआ।
सही बात है।
आप मोबाइल खोलो और देखो कि गल्ला कितना हुआ, यानी गल्ले की चोरी आपकी रुक जाएगी। मार्केट में बोलते हैं ना कि भाव भगवान छे, वैसे ही धंधे का है गल्ला भगवान छे, गल्ले के सिवा तो कुछ भी नहीं है।
हाँ। सही बात है।
और दूसरा है कि आपको हर रोज थोड़ी थोड़ी मार्केटिंग करती रहनी चाहिए ताकि आप हर रोज बढ़ते रहो। अगर आप बढ़ नहीं रहे हो तो मर रहे हो।
वो तो आपने एक अपने वीडियो में कहा ही है ना कि रोज कस्टमर चाहिए तो रोज मार्केट।
रोज मार्केटिंग करनी पड़ेगी। <laughs> और कुछ नहीं।
मैं वो एकदम परफेक्ट मानता हूँ उसे।
यस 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 आपको अगर रोज रोज अगर आपको ग्रोथ चाहिए, रोज अगर नए कस्टमर चाहिए तो रोज मार्केटिंग करनी पड़ेगी।
आपको
और बहुत कुछ करने की जरूरत नहीं है। तुम ही तुम्हारे जैसे आनंद भाई ब्रांड एम्बेसडर है Zorko के, आनंद भाई खड़े रहेंगे तो सबको Zorko ही समझने वाला है। वैसे ही तुम तुम्हारे धंधे के ब्रांड एम्बेसडर हो, खड़े रहो, वीडियो बनाना चालू करो।
बिल्कुल।
अरे नहीं कुछ तो अपने कस्टमर से रिव्यू ले लो ना भैया, रिव्यू ले लो, जो भी कस्टमर खुश है उससे रिव्यू ले लो।
सही बात है।
छोटी बच्ची को एक टॉफी दे दो, उसको बोलो कि मेरा Zorko बहुत अच्छा लगा। अरे वो इतना वायरल हो जाएगा रील कि पूरी दुनिया Zorko में आ जाएगी।
सही बात है।
उस तरीके से करना चाहिए कि तुमको रोज मार्केटिंग करनी पड़ेगी। ये समझ लो कि ये मेरा धर्म है। अगर तुम मार्केटिंग नहीं कर रहे हो, अगर तुम्हारा धंधा नहीं बढ़ रहा है, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी ही है। कोई तुमको नहीं आके कस्टमर ला के देने वाला, तुमको ही करना पड़ेगा।
कोई वो एक
और अगर तुमने धंधा चालू किया है तो तुमको थोड़ी बहुत तो मार्केटिंग सीखनी पड़ेगी भैया। और तुम्हारा मतलब तुमने किया ही है ना, तुमने बोला है कि मेरे को धंधा चालू करने का है, तो देरी हरी पलंगावरी तो होने नहीं वाला, हरी आपको कस्टमर ला के नहीं देने वाला, आपको मार्केटिंग करनी पड़ेगी।
हंड्रेड परसेंट। और दूसरा एक कॉन्सेप्ट अभी आप देखेंगे थोड़े से टाइम में, सीसीओ।
हम्म।
अभी आप सीईओ सुनते थे, सीएफओ सुनते थे, सीआरओ सुनते हो, सीसीओ का कॉन्सेप्ट मतलब chief content officer।
हम्म। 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 Chief content officer, correct.
आपके ब्रांड का जो ब्रांड एम्बेसडर आप किसी सेलिब्रिटी को ले रहे हो, कुछ ले रहे हो, आप जो ओनर है या जो को-फाउंडर है वही उसके फेस बनेंगे।
हम्म। Correct, करेक्ट. परफेक्ट है, परफेक्ट है।
ये शुरू आप देखोगे जैसे लेंसकार्ट का फेस कौन है? पीयूष बंसल,
हाँ, अभी बन गया, करेक्ट। हम्म।
है ना। ओयो के फेस कौन है? रितेश अग्रवाल।
हम्म, रितेश अग्रवाल, यस।
मतलब फाउंडर का जो फेस है वही ब्रांड की इमेज।
करेक्ट, करेक्ट. नहीं, ये क्या है ना, पहले मार्केटिंग होती थी प्रोडक्ट की, अब मार्केटिंग होती है स्टोरी की।
हाँ, एग्जैक्टली,
मेरे को कहानी सुनने की है। आज आप और मैं इसलिए बैठे हुए हैं कि मेरे को आपकी कहानी सुनने की है, लोगों को आपकी कहानी सुनने की है कि आनंद भाई ने कैसे स्टार्ट किया, कैसे सोचा कि मैं ऐसा करूँ वैसा करूँ, इंजेक्शन वाला आइडिया कहाँ से आया।
हाँ,
ये सारी चीज़ें कहानी जब बनती है ना, आदमी की ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कंप्यूटर की ऑपरेटिंग सिस्टम होती है विंडोज या मैकबुक या फ़ोन की होती है, आईफोन की या एंड्रॉयड की जैसे होती है, उसको हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम बोलते हैं। वैसे आदमी की ऑपरेटिंग सिस्टम है कहानी।
सही बात है,
हम लोग बचपन में जो कहानियाँ सुनी, जो पंचतंत्र की कहानियाँ सुनी, वो हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम है। चोरी नहीं करने का, वो हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम है। हमने श्री कृष्ण पढ़ा, हमने रामायण पढ़ी, वो हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम बन गई।
बिल्कुल।
वैसे ही जो फाउंडर की स्टोरी रहेगी ना, वो ऑपरेटिंग सिस्टम है आपके धंधे की।
बिल्कुल,
जो फाउंडर बोलेगा वो लोग सुनेंगे, और वैसा ही जैसे राजा वैसी प्रजा, जैसे फाउंडर बोलेगा वैसे ही सब कुछ होने वाला है। तो आपको, और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि पहले हम लोग जब जो पुराने धंधे होते थे, उन पुराने धंधे में हम लोग सेल्स पर्सन रखते थे, हम लोग एक अकाउंटेंट रखते थे, क्योंकि सेल्स होनी चाहिए तो सेल्स पर्सन चाहिए, अगर रेस्टोरेंट है तो उसमें वेटिंग मतलब वेटर होना चाहिए, गले पे कोई बैठना चाहिए।
हाँ,
वैसे ही हर धंधे को एक बंदा रखना पड़ेगा जो उनके लिए कंटेंट बनाता ही रहे। एक सोशल मीडिया वाला पर्सन चाहिए ही चाहिए, कुछ ज़्यादा नहीं, एक छोटा सा मोबाइल ले लो जिसमें ढंग का कैमरा हो, और जो भी हो रहा है, मैंने आज झाड़ू मारा तो कैसा झाड़ू मारा, मेरे पास कस्टमर आया था तो कैसे बैठा, उसने कैसे ऑर्डर दिया, वो कैसे खुश हुआ, इतना भी वीडियो बना बना के अगर डालोगे, कोई एडिटिंग नहीं चाहिए, रॉ रखो जितना रॉ रखने का है।
बिल्कुल,
किसी को बैकग्राउंड म्यूजिक सुनने की मजा नहीं है, बैकग्राउंड सुनने म्यूजिक सुनने के लिए यूट्यूब है हमारे पास। हमें ये चाहिए कि तुम्हारा धंधा ओरिजिनल में कैसा दिखता है। जो ओनर खुद के फोटोशूट करके पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये का फोटोशूट करके जो वीडियोस या फोटोज डाले जाते हैं ना, उसमें आप गूगल एनालिटिक्स में जाके देखो, उस पर कुछ भी व्यूज़ नहीं आते।
हम्म,
व्यूज़ किस पे आते हैं? जो कस्टमर ने डाला हुआ वीडियो रहेगा उस पर, क्योंकि उसको पता है ये कस्टमर ने डाला हुआ है, उसमें कुछ भी झूठ नहीं है।
सही बात है,
यही चीज़ मेरे को वहाँ पे जाके मिलने वाली है। और अगर तुमने कस्टमर को बोला कि सर मैं आपको पाँच टके का दस टके का डिस्काउंट देने ही वाला हूँ, आप एक रिव्यू दे दीजिए, तो तुम्हारी तो बंद पड़ी।
और ये टारगेट रहना चाहिए कि मेरा अगर धंधा है तो मेरे धंधे में जितने भी कस्टमर आ रहे हैं उसके पचास टके कस्टमर्स ने मेरे को रिव्यू देना चाहिए। उसके लिए जो भी बंदा गल्ले पे बैठा है उसको इंसेंटिवाइज कर दो। बोलो जैसे तू गिनता है कि आज गल्ला कितना हुआ, आज बिल कितने बने, वैसे ही गिन कि आज गूगल पे रिव्यू कितने आए और उसको इंसेंटिव दे दो ना।
सही बात है।
मार्केट में तुम अगर गूगल रिव्यू झूठ के भी अगर गूगल रिव्यू खरीदने के लिए जाते हो तो पच्चीस रुपए का एक रिव्यू आता है।
अच्छा।
और अगर तुमको कोई जेन्युइन बंदा अगर रिव्यू दे रहा है तुम्हारे एम्प्लॉय के बोलने से तो उसको बीस रुपए तो दे दो यार।
हम्म। हम्म हम्म।
पांच रिव्यू अगर आ गए तो उसके तो सौ सौ रुपए बन गए उसके, वो खुश है।
हम्म।
मेरा दस हजार रुपये का सैलरी था, ऊपर से मेरे को सौ रुपये मिल रहे हैं, अगर मेरा पांच रिव्यू हो गया तो वो बंदा भागेगा, बोलेगा कि मैं जब भी मेरे कस्टमर के पास जा रहा हूँ तो तुरंत जाऊँ, उसने जो बोला वो कान खोल के सुनूँ, अच्छा करूँ, ताकि जब वो काउंटर पे आए तो उसको बोलो कि सर आप एक रिव्यू दे दीजिए, रिव्यू मिल गया मेरे बीस रुपये बन गए।
हम्म।
तो वो लूप सिस्टम आपको बनानी पड़ेगी, फीडबैक सिस्टम बनानी पड़ेगी कि जैसे जैसे आपका धंधा बढ़ रहा है वैसे वैसे गूगल रिव्यूज़ बढ़ते रहने चाहिए। रोज एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट लोगों ने आपको गूगल रिव्यू देना ही चाहिए, तो आपका धंधा बढ़ेगा ही बढ़ेगा, राइट।
<laughs> सही है।
धंधा अगर बड़ा करने का है ना तो डिसरप्शन मतलब ये सोचना मैं शेपलेस बनाऊं, मैं कुछ नया इनोवेशन लेके आऊँ कि इंजेक्शन से डालो, ये करो वो करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप कर रहे हो। और मेरी आपको बहुत बहुत बधाइयाँ है कि आप एक हज़ार business तक बढ़ो, आप एक हज़ार लोगों को धंधे वाला बनाओ।
थैंक यू. बिल्कुल। बिल्कुल।
उसके साथ ही जो दो तीन लोग वहाँ पे काम करेंगे, ऐसे तीन से चार हज़ार लोगों का घर चलेगा।
उनको बिल्कुल।
माने आपका जो डायरेक्ट इम्पैक्ट है वो दस हज़ार से पंद्रह हज़ार लोगों तक रहेगा। और मेरा तो ये मानना है, मतलब ये तो अभी क्या बोलूँ मैं, मेरा मैं जब सोता हूँ जब जागता हूँ तब एक ही ख्याल आता है मेरे को। मैं जैसे बोला कि मैं बचपन से राजगुरु, सुखदेव, इन लोगों को पढ़ते हुए आया, आज़ाद जी को पढ़ते हुए आया। सौ साल पहले जिस तरीके से भारत को एक आज़ादी की ज़रूरत थी, उसी तरीके से आज पूरे भारत को एक अगले स्तर पे जाने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
जो हम लोग मिडिल क्लास और गरीबी वाला चीज़ है ना, आज चाइना हमसे अठारह गुना ज़्यादा आगे है, अमेरिका सत्रह अठारह गुना ज़्यादा आगे है।
हम्म। हम्म हम्म।
उसी तरीके से पूरे सोसाइटी को आगे बढ़ाने के लिए जो काम करने वाले हैं वो धंधे वाला ही है।
सही।
धंधे वाला ही इकोनॉमी बढ़ाएगा, धंधे वाला ही पूरे सोसाइटी में अच्छी चीज़ें लाएगा। राम राज्य अगर कोई लाने वाला है तो धंधे वाला है। तो मेरे लिए हर धंधे वाले को एक सैल्यूट है और आपको भी एक बहुत बड़ा सैल्यूट है।
सही बात है। मेरा
थैंक यू सो मच.
मुझे भी आप इतने लोगों को एजुकेट कर रहे हो धंधे के बारे में, मतलब जो कोई आप ये सोचिए आपका वीडियो कैसा इम्पैक्ट कर रहा होगा।
हम्म
एक बंदा एक छोटे से गांव में बैठा होगा, कहाँ सिक्किम में बैठा होगा, कहाँ नागालैंड में बैठा होगा, वो बेचारा किसी कोने में, जहाँ पे हो सकता है पंखा भी ना हो, ऐसे घर में रह के आपका वीडियो देख के बाहर एक चाय की टपरी लगा रहा होगा, क्या लेवल का इम्पैक्ट पड़ रहा होगा।
correct करेक्ट, हम्म। करेक्ट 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 करेक्ट. ये बहुत ही बढ़िया चीज बोल दी आपने आनंद भाई। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ।
हाँ।
इजो की फंडामेंटल फिलोसॉफी है कि हम लोग उन लोगों के पास जाए जिनका कोई है नहीं।
हाँ। सही बात है।
आज पचास हजार जगह पे इजो लगा हुआ है, जो धंधे है उनको बढ़ा रहा है।
हम्म।
और ये एक बात बता देता हूँ कि हमारा पंद्रह टका सेल्स नॉर्थ ईस्ट में, और वो लोग क्या बोलते हैं पता है, भाई तुम अब तक कहाँ थे, हमको गरज थी किसी सॉफ्टवेयर की कि जो हमारा मार्केटिंग करके दे दे, जो हमारा गल्ला बना के दे दे, बट जिसको भी वो सॉफ्टवेयर चाहिए रहता है तो वो सब तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज में बैठे हुए हैं।
वाह। हम्म। हाँ।
हमने ऐसी चीज बना दी कि तुम तालुका लेवल पे हो, तुम ग्राम पंचायत लेवल पे हो, या फिर तुम सिक्किम के किसी भी जंगल में बैठे हुए हो जो चाय की दुकान डाल के बैठा हुआ, वहां पे इजो जबरदस्त चलेगा।
बिल्कुल।
तुमको पता चलेगा कि तुम्हारा गल्ला कितना हो रहा है, तुम्हारी मार्केटिंग कैसे हो रही है, तुम्हारा रिपीट कस्टमर कितना आ रहा है। जो तुम्हारा जो फॉर्मूला है ना लॉयल कस्टमर का, वो इजो में डला हुआ है यार।
सही बात है। हाँ।
तुमको रोज पता चलता है कि मेरे नए कस्टमर कितने आए और पुराने कस्टमर कितने आए।
सौ टका। बिल्कुल बिल्कुल।
धंधे को जो बन पड़ेगा ना यार, वो गौरव घाटे करने के लिए तैयार है और हमेशा के लिए करते रहेगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल। बिल्कुल गौरव भाई, आप बहुत ईजो के साथ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ला रहे हो और बढ़िया है यार, मज़ा आया आपसे मिलके।
यस यस, चलो, thank you so much, thank you so much.
हाँ।